नमस्कार and welcome you all to StudyIQ। मैं हूं PRASHANTDHAWAN। ये बात अब कंफर्म हो चुकी है, ईरान के प्रेसिडेंट ebrahim raisi ये मर चुके हैं। मैं कहूंगा बहुत ज़्यादा अनफॉर्चुनेट है ईरान के लिए। अनफॉर्चुनेट आप कह लीजिए या फिर साजिश के अंडर ये सब हुआ है, मगर कितनी ज़रा अजीब बात है कि एक ही दिन में एक ही हेलीकॉप्टर में अचानक से ईरान के प्रेसिडेंट और इनके विदेश मंत्री दोनों मर जाते हैं। एक हैवी लॉस हुआ है ईरान की लीडरशिप को और ईरान से जो सीन्स निकल के आ रहे हैं ये मैं आपको दिखाना चाहता हूं। यहाँ पे आप देख पाओगे रात भर ईरान की सड़कों पे इस तरीके से लोगों ने प्रार्थना करी है, प्रेयर मांगी है कि काश इनके प्रेसिडेंट बच जाएं। और ऐसी बहुत सारी वीडियोस मैं आपको दिखा सकता हूं। सड़कों पे लोग थे, कई लोग रो रहे थे, बट अनफॉर्चुनेटली रात भर सर्च ऑपरेशन कैरी आउट करने के बाद, कई कंट्रीज की इन्वॉल्वमेंट के बाद भी ईरान के प्रेसिडेंट नहीं बचे। ना मैं आपको बताना चाहता हूं कि किस तरीके से रशिया, टर्की, दुनिया भर के कंट्रीज यहां पे इन्वॉल्व हो गए थे और इवेंचुअली रिजल्ट क्या निकल के आया। देखिए, ईरान रीजन में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कंट्री है। ईरान के काफ़ी अच्छे रिलेशन है आप कह सकते हैं इंडिया के साथ, इवन पाकिस्तान के साथ भी, रशिया, टर्की के साथ। तो जैसे ये न्यूज़ सामने आई कि प्रेसिडेंट रईसी बस मिल नहीं रहे, इनका हेलीकॉप्टर गायब हो चुका है, हमारे देश के प्राइम मिनिस्टर ने यह ट्वीट करी कि मैं डीपली कंसर्न हूं कि ईरान के प्रेसिडेंट का हेलीकॉप्टर अभी बस मिल नहीं रहा है, गायब हो चुका है। और शहबाज शरीफ ने भी यहां पर यह बात कही कि काफ़ी डिस्ट्रेसिंग न्यूज़ सामने आ रही है ईरान के प्रेसिडेंट को लेकर। ना उसके बाद ना देखिए, ईरान की जो मिलिट्री है, ईरान के जो रेवोल्यूशनरी गार्ड हैं, वो तो azerbaijan के पास का जो यहाँ पे एरिया है ना, जहाँ पे ईरान के प्रेसिडेंट का हेलीकॉप्टर गायब हुआ था, इसको ढूंढ ही रहे थे। रशिया यहाँ पे बहुत ज़्यादा एक्टिव हो गया। रशिया और टर्की दोनों ने अपनी तरफ से टीम्स भेजनी स्टार्ट कर दी और हर तरफ से ईरान की हेल्प करने की कोशिश करी कि जो ये हेलीकॉप्टर है इनके प्रेसिडेंट का, जो लंबे समय तक गायब ही हो गया था, ये कहीं पर मिले तो सही, ये ढूंढ तो पाए। यहाँ पे आप देख पाएंगे article, since Vladimir Putin Iran के प्रेसिडेंट के बहुत ज़्यादा करीबी हैं, ईरान ने काफ़ी हेल्प भी करी है रशिया की यूक्रेन वॉर में, तो ईरान के प्रेसिडेंट का हेलीकॉप्टर जब गायब हो गया, उसको ढूंढने के लिए रशिया ने 47 रेस्क्यू स्पेशलिस्ट भी भेजे हेलीकॉप्टर को ढूंढने के लिए और इक्विपमेंट भी भेजा। और देखो, इन दी एंड प्रॉब्लम यहाँ पर यही आ रही थी कि जिस जगह पे ebrahim raisi का हेलीकॉप्टर गायब हो गया था, वहां पे मौसम इतना ज्यादा खराब था कि ईरान के रेवोल्यूशनरी गार्ड्स, ईरान की मिलिट्री कुछ कर नहीं पा रही थी। और आप सोच कर देखिए, ईरान के लोगों के लिए पूरी रात कितनी ज्यादा नर्वसनेस के साथ बीती होगी, क्योंकि इनको पता था नहीं कि इनके प्रेसिडेंट बचे हैं या फिर मर चुके हैं। बस इस एरिया में कॉन्स्टेंटली ये लोग सर्च कर रहे थे। और इवेंचुअली क्या होता है कि टर्की का एक ड्रोन, जी हाँ, एक टर्किश ड्रोन जो टर्की ने दिया था ईरान को सर्च मिशन के लिए, उसने एक जगह देखी जहां पे एक बड़ी क्रैश साइट का एक स्पॉट था। यहां पे आप देख पाओगे ये जो वीडियो है ये टर्किश ड्रोन से सामने आई है।
साफ साफ आप नोट कर पाओगे ये एक इम्पैक्ट का एक बहुत बड़ा साइन है। कहीं से लग नहीं रहा कि कोई यहाँ पर बचा होगा, बट फिर भी रेस्क्यू टीम्स को भेजा गया यहाँ पर, कोशिश करी गई कि क्या पता कोई इंजर्ड यहाँ पर हो, कुछ पता लग जाए, बट साफ साफ लग रहा है कि ईरान के प्रेसिडेंट का हेलीकॉप्टर बहुत ज़्यादा तेज़ी से गिरा है। I mean super hard landing हुई है यहाँ पर, कुछ बचा ही नहीं है यहाँ पे, बॉडी वगैरह भी दूर दूर से कुछ दिख ही नहीं रही है। और अगेन मैं यहाँ पर एक बात बोलूंगा, आप सोच कर देखिए कितनी अजीब बात है। तीन हेलीकॉप्टर थे ईरान के प्रेसिडेंट के काफिले में और तीनों में से गिरता भी कौन सा हेलीकॉप्टर है, वही हेलीकॉप्टर जिसमें ईरान के प्रेसिडेंट और इनके विदेश मंत्री थे। जो कोइंसिडेंस है ये इतना जरा अजीब है कि आप इसको एक्सप्लेन नहीं कर सकते। अब यहाँ पे ऑब्वियसली आपके माइंड में एक क्वेश्चन आएगा कि इसराइल का क्या, इसराइल ने इस सब के बारे में क्या कहा है। देखो अभी तक मैंने आपको जो बताया ना, ये जानकारी आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट थी। अब आप समझ पाओगे कि इसराइल का जो रिएक्शन है इसको लेकर कई लोग इतने ज़्यादा सस्पिशन से क्यों देख रहे हैं। देखो रात भर सर्च एंड रेस्क्यू ऑपरेशन चला, पता था नहीं कि रईसी मरे या नहीं मरे। आपने भी देखा होगा इससे पहले जो मैंने वीडियो अपलोड करी है मैंने साफ साफ बता दिया था कि अभी बस क्रैश रिपोर्ट किया गया है, हमें पता नहीं है कि ईरान के प्रेसिडेंट मरे हैं नहीं मरे, मगर इसराइल के ऑफिशियल्स को ऑलमोस्ट पक्का पता था कि हाँ मर चुके हैं। इसराइल के ऑफिशियल्स के पास जब मीडिया पहुंचा तो उनका पहला जवाब यही था, हाँ देखिए पता है मर चुके हैं मगर हमारा हाथ नहीं है। मीडिया वाले यही बात देखकर काफ़ी हद तक शॉक्ड हो गए कि हम ये तो पूछने आए नहीं थे कि बचे हैं मरे हैं, आपने तो खुद ही कंफर्म कर दिया। बट ये बहुत ही इंटरेस्टिंग है कि इसराइल को पहले ही काफ़ी हद तक आइडिया लग गया था कि ये मर चुके हैं। हालांकि इसराइल ने ऑफिशियली कह दिया है कि कोई भी इनकी इन्वॉल्वमेंट यहाँ पर है नहीं। और टू बी ऑनेस्ट देखिए, इसराइल की इन्वॉल्वमेंट इस केस में साबित कर पाना बहुत ही मुश्किल होगा, अनलेस ईरान के अंदर बहुत ज़्यादा डीप इनके स्पाइस छुपे हुए हैं इसराइल के, जिन्होंने प्रेसिडेंट के हेलीकॉप्टर में कुछ सैबोटाज कर दिया, कुछ बॉम्ब डाल दिया, कुछ गॉड नोस क्या हुआ होगा हमें पता नहीं है। बट जो भी ये हुआ है ये ईरान की धरती पे हुआ है। इसराइल का कोई फाइटर जेट, कोई मिसाइल आसपास दिखा नहीं था, तो इसराइल पे देखिए डायरेक्ट कोई आरोप लगा भी नहीं सकता। ऑब्वियसली यूएस में और इसराइल में इस बात को लेकर खुशी है कि ईरान के प्रेसिडेंट मारे गए हैं। यूएसए के एक लॉ मेकर ने तो ओपनली यही कह दिया कि गुड रिडंस, अच्छा हुआ ये आदमी मारा गया। ये यूएसए के लॉ मेकर का बयान है, मैं कहूँगा काफ़ी इनसेंसिटिव है। मगर यूएस और इसराइल में आप कह लीजिए बहुत ज़्यादा एनिमोसिटी है टुवर्ड्स ईरान, तो इनके प्रेसिडेंट के मरने पे भी इस टाइप का रिएक्शन आ रहा है फ्रॉम यूएस। और अगर यहाँ पे आपका क्वेश्चन ये सामने आ रहा है कि मान लीजिए अभी इन्वेस्टिगेशन होती है इस इलाके में और कुछ एक संकेत मिल जाता है कि इसराइल के एजेंट्स यहाँ पे इन्वॉल्व थे, कुछ एक प्रूफ मिल जाता है कहीं से ईरान को कि इसराइल की यहाँ पर इन्वॉल्वमेंट थी, तो उस केस में क्या होगा? उस केस में देखिए ईरान एक्शन लेगा। मैं आपको बता दूं अभी इन्वेस्टिगेशन ये लोग करेंगे कि ये सब हुआ कैसे है।
तब तक वैसे मैं आपको ये बता दूं, ऐसा नहीं है कि अब ईरान में अचानक से लीडरशिप की कमी हो जाएगी, कंट्री बिखर सकता है, ऐसा कुछ नहीं है, क्योंकि ईरान में जो सबसे ज़्यादा पावरफुल आदमी है वो है आयतुल्लाह अली खमेनी। यहाँ पे आप देख पाएंगे ये है सुप्रीम लीडर ऑफ ईरान। इनके नीचे आते थे प्रेसिडेंट इनके ebrahim raisi जो अब नहीं रहे। उसके अलावा judiciary, parliament, guardian council, armed forces सब इनके नीचे हैं। तो जब तक ये अपनी पोजीशन में बने हुए हैं तब तक ईरान कुछ ऐसा नहीं है डिस्टेबलाइज होने वाला है, पॉलिटिकल क्राइसिस यहाँ पे आ जाएगा। बट डेफिनेटली आने वाले कुछ दिन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। अगर ईरान ने एक डायरेक्ट आरोप लगा दिया इसराइल पर तो वापस इसराइल ईरान की टेंशन्स रीजन में बढ़ सकती है। तो अभी देखिए इस टॉपिक से रिलेटेड बहुत सी डेवलपमेंट्स आएंगी, कुछ मेजर अपडेट्स होती है तो मैं आपके लिए बाद में अपडेटेड वीडियो ले आऊंगा। और फाइनली आपसे पूछूंगा एक क्वेश्चन, हाल ही में ये कंट्री दुनिया का पहला देश बना है जिसके सारे ग्लेशियर्स पिघल चुके हैं। This country has lost all its glaciers. बताइए कौन सा देश है ये? ब्राजील, कोलंबिया, वेनेजुएला या चाइना? इस पे बहुत आर्टिकल पब्लिश हुए हैं। The first country in the world to lose all its glaciers. जो लोग सही आंसर देंगे उनकी कमेंट को मैं हार्ट दे दूंगा ताकि बाकी लोग समझ पाएं कि सही उत्तर क्या है। और फाइनली आप लोगों के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट जानकारी, StudyIQ का बैच 8 स्टार्ट होने वाला है। इसका मतलब यह है कि 20 मई से पहले आप अगर StudyIQ का upsc कोर्स परचेज करते हैं तो एक सिस्टमैटिक तरीके से एक बैच के अंडर आप अपनी तैयारी शुरू कर पाओगे। क्लास 1 से आपकी तैयारी होगी विद प्रॉपर डिसिप्लिन। तो कमेंट सेक्शन में जाइए, यहाँ पे आपको मिलेगा लिंक upsc ऑफलाइन और ऑनलाइन कोर्स का। अगर आप ऑनलाइन कोर्स परचेज करना चाहते हैं तो लिंक पर यहाँ पर करिए क्लिक और आपके सामने खुल जाएगा ये पेज। और यहाँ पे आप देख पाओगे लिखा है StudyIQ UPSC बैच 8। ये बैच 20 मई से स्टार्ट हो जाएगा, उसके बाद एनरोलमेंट यहाँ पर बंद हो जाएगी। लिमिटेड नंबर ऑफ सीट्स होती है। तो अगर आप प्रॉपरली upsc 2025 के लिए तैयारी करना चाहते हैं, क्योंकि प्रीलिम्स आपको पता होगा मई 25 2025 में होंगे, तो उसके लिए अगर एक प्रॉपर तैयारी करनी है तो ये कोर्स आप कर सकते हैं परचेज। वैलिडिटी होगी इसकी 30 महीने की। इस कोर्स में आपका प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू तीनों पार्ट्स को प्रॉपरली कवर किया जाता है। वन टू वन मेंटरशिप आपको मिलेगी। उसके अलावा फिजिकल बुक्स भेजी जाएंगी आपके घर में। और ये जो प्राइस यहाँ पर लिखा है, you do not have to pay this price. Simply यहाँ पर कोड डालिए PD10 और प्राइसेस गिरना स्टार्ट हो जाएंगे। हजार रुपए से भी कम पर मंथ पे करके आप घर बैठ के प्रॉपरली upsc एग्जाम की तैयारी कर सकते हैं विद StudyIQ's लाइव क्लासेस। तो जो ये P2I बैच है, याद रखिएगा ये डेट 20 मई से स्टार्ट होने वाला है। उससे पहले आप इसको परचेज करके एक प्रॉपर डायरेक्शन के साथ अपने upsc एग्जाम की एक तैयारी स्टार्ट कर सकते हैं। So use the code PD10 and save money. और इसी नोट के साथ यह है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as I always say, may the gods watch over you.